Kajal Raghwani से अलग होने के बाद खेसारी लाल यादव ने अपने एक स्टेज शो में कहा था कि लिट्टी चोखा मेरी काजल राघवानी के साथ आखिरी फिल्म है। इस फिल्म के बाद मैं काजल राघवानी के साथ कोई काम नहीं करूंगा। इसके जवाब में आज से दो साल पुराने इंटरव्यू में काजल राघवानी कहती हैं कि खेसारी लाल यादव मुझे काम नहीं देंगे तो मैं बर्बाद नहीं हो जाऊंगी। मेरी पब्लिक मुझे मेरे हुनर, मेरी टैलेंट, मेरी कला से पसंद करती है, ना कि खेसारी लाल यादव के रेफरेंस से। मैंने अपने काम से लोगों को प्रभावित किया है, ना कि खेसारी के साथ से। तो खेसारी मेरे साथ काम करे या ना करे मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता। काजल कहती है कि मेरे पास बहुत सारे काम हैं, ऐसा नहीं है कि मुझे काम की कमी है और अगर खेसारी मेरे साथ काम नहीं करेंगे तो मैं घर पर बैठ जाऊंगी। मैं खुद इतनी कैपेबल हूं कि लोग मुझे खुद फिल्म्स ऑफर करते हैं। इसके बाद काजल से पूछा जाता है कि आपकी और खेसारी लाल यादव की जोड़ी Bhojpuri की सबसे चर्चित जोड़ियों में से एक थी, आप दोनों एक साथ काफी फिल्में और गाने कर चुके हैं, आप लोग साथ में काफी अच्छे लगते थे, इसके बावजूद ऐसा क्या हुआ कि आप दोनों की जोड़ी बिखर जाती है? इसके जवाब में काजल राघवानी ने कहा कि वैसे तो मुझे भी नहीं पता कि अचानक से क्या हो गया, लेकिन अगर हमारे अलगाव के कुछ व्यक्तिगत कारण भी होंगे तो उसको मीडिया में आकर स्टेज पर चढ़कर लाउड स्पीकर में चिल्ला चिल्ला कर बताने की सबको क्या जरूरत है। और काजल राघवानी ने ये बात कहीं ना कहीं अपने इंटरव्यू में खेसारी लाल यादव के लिए कहा था। खैर, उसके बाद जब काजल से कहा जाता है कि खेसारी लाल यादव आपको अभी भी मानते हैं, वो किसी भी स्टेज शो में आपका नाम जरूर लेते हैं, वो कोलकाता के स्टेज शो में एक गाना गाते गाते अचानक आपको याद करके रोने लगते हैं, इसके जवाब में काजल राघवानी खेसारी लाल यादव को क्या कुछ कहती हैं ये हम आपको आगे के वीडियो में विस्तार से बताते हैं। लेकिन उससे पहले नमस्कार, मेरा नाम है डॉली पांडे, मेरे साथ है कैमरामैन विशाल और आप देख रहे हैं जनता जंक्शन। खेसारी से अलग होने के बाद काजल राघवानी से एक पत्रकार ने यह कहा कि खेसारी लाल यादव आपको अभी भी बड़ा याद करते हैं। इसके जवाब में काजल राघवानी ने खेसारी लाल यादव को पलटू कहा और कहा कि खेसारी कब क्या बोलेंगे उनको खुद भी नहीं पता होता। काजल कहती है कि मुझे खेसारी लाल यादव जैसे डबल फेस वाले इंसान समझ नहीं आते, वो गजब की एक्टिंग करते हैं, वो कभी मुझे याद करके स्टेज पर रोने लगते हैं तो कभी मुझे मीडिया में आकर धोखेबाज बताते हैं, कभी मुझे अपने फैन से जमकर गाली दिलवाते हैं तो कभी मेरे साथ फिल्म करने से मना कर देते हैं। मुझे तो समझ नहीं आता कि खेसारी चाहते क्या है। काजल कहती हैं कि जब खेसारी शादीशुदा है, उनकी बीवी है, उनके बच्चे हैं, इसके बावजूद वो मेरे लिए पब्लिकली ये क्यों कहते हैं कि मैंने उनको धोखा दिया है। काजल कहती हैं कि जब खेसारी को मुझसे शादी नहीं करनी है, अपनी पत्नी को डाइवोर्स देने का हिम्मत नहीं करना है, अपने लिए स्टैंड नहीं लेना है, तो पब्लिक के सामने आकर झूठा प्यार दिखावा क्यों करना है और सबके सामने झूठे प्यार का ढोंग क्यों करना है। इसके अलावा काजल राघवानी ने कहा था कि हमारी जोड़ी को पसंद करने वाले लोग अक्सर आज मुझसे नफरत करते हैं।
तो सिर्फ और सिर्फ वो खेसारी लाल यादव की वजह से, क्योंकि खेसारी ने मेरी इमेज लोगों के नजर में खराब किया, खेसारी ने मुझे धोखेबाज कहकर लोगों के नजर में गिराया है, इसलिए उनके फैंस मुझे गाली देते हैं, क्योंकि मैं गुजराती हूँ, मैं बाहर से हूँ, इसलिए लोग मुझे गाली देने का एक भी मौका नहीं छोड़ते हैं। वरना मैं भी चाहती तो उनका इमेज खराब कर सकती थी, उनको धोखेबाज साबित कर सकती थी, मीडिया में आकर, लाइव आकर, अपने इवेंट में, लाउड स्पीकर में, माइक में चिल्ला चिल्ला कर बहुत कुछ बोल सकती थी, खेसारी को बदनाम कर सकती थी, जैसे खेसारी मेरे लिए सबसे बोलते रहते हैं, जैसे खेसारी मुझे बदनाम करते हैं। लेकिन मैंने ऐसा नहीं किया और ना ही मैं ऐसा करूंगी, क्योंकि मेरे अंदर इंसानियत है। और खेसारी को अगर सच में मुझसे प्यार होता, वो सच में मेरी रिस्पेक्ट करते, मेरे लिए सीरियस होते, तो अलग होने के बाद मेरी इमेज खराब नहीं करते, मुझे अपने फैन से गाली नहीं दिलवाते। बाकी इसी वक्त इसी इंटरव्यू में काजल राघवानी ने अपनी स्टारडम वाली बात पर कहा था कि मेरे स्टारडम में खेसारी लाल यादव का कोई हाथ नहीं है, क्योंकि खेसारी लाल यादव से पहले मैंने पवन सिंह के साथ फिल्म में काम किया था, जिस फिल्म का नाम हुकूमत था, और इसी फिल्म का एक गाना था जिसका नाम था चोलिए में अटकल परान, और एक गाना था चिकन सामान, और ये दोनों गाने सुपर डुपर हिट हुए थे। उसके बाद मैंने पवन सिंह के साथ एक और फिल्म आई थी जिस फिल्म का नाम था भोजपुरिया राजा, और इसी फिल्म का एक गाना था छलकता हमरो जवनिया, और ये तीनों गाने इतने जबरदस्त हिट हुए थे। इन्हीं गानों के बाद मैं लोगों के नजर में आई, लोग मुझे जानने लगे, मुझे पहचान मिली। उसके बाद मैंने खेसारी लाल यादव के साथ मेहंदी लगा के रखना में काम किया था। तो इस प्रकार मैं ये कह सकती हूँ कि बेशक मैंने खेसारी लाल यादव के साथ ज्यादा फिल्में और गाने किए हैं, इसलिए हमारी जोड़ी दर्शकों को काफी पसंद आती थी। इसका मतलब ये नहीं है कि खेसारी लाल यादव ने मुझे स्टार बनाया है या मेरे स्टारडम में खेसारी लाल यादव का कोई हाथ है। बाकी काजल राघवानी से अलग होने के बाद खेसारी लाल यादव ने अपने स्टेज शो में काजल राघवानी के साथ फिल्म करने से साफ साफ मना कर दिया था। लेकिन खेसारी से अलग होने के बाद जब भी काजल राघवानी से पूछा गया कि क्या आप अभी भी खेसारी लाल यादव की फिल्मों का प्रमोशन करेंगी या आपको कभी भी खेसारी लाल यादव के साथ फिल्म करने का मौका मिलेगा तो क्या अभी भी आप करेंगी, तो ऐसे सवालों के जवाब में काजल ने हमेशा कहा कि खेसारी लाल यादव मेरे दुश्मन नहीं हैं, वो मेरे आज भी बहुत अच्छे दोस्त हैं। अगर प्रोड्यूसर मुझे खेसारी लाल यादव के साथ काम करने के लिए कहेंगे तो मैं बिल्कुल काम करूंगी, मैं खेसारी के साथ काम करने से कभी पीछे नहीं हटूंगी। बाकी आपको खेसारी और काजल राघवानी की कहानी कैसी लगी, अपनी राय कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। फिलहाल इस वीडियो को यहीं पर समाप्त करते हैं और मिलते हैं ऐसे ही किसी नए वीडियो के साथ। तब तक मुझे इजाजत दीजिए, धन्यवाद।